Hello and welcome to Maths, Mater, Classes Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग सेट थिउरी के आगे के चाप्टर को सॉल्व करेंगे जिसमें हम लोगे एकसर साइज 1.2 को सॉल्व करेंगे तो 1.2 सॉल्व करने से पहले जिसमें हम लोग समुझे पढ़ रहे हैं सॉल्व करने से पहले एक तो आपको पहले का वीडियो देखा हुआ होना चाहिए जिससे आपकी जानख्यारी हो जाए कि सेट क्या होता है कैसे क्या क्या करते है रोष्टर फ GC होगा या सेट बील्डर फंव होगा या किस-किस रूप में हम उसको लिख सकते तो वो आपको जानकारी होना चाहिए और दूसरा कि exercise 1.2 को solve करने से पहले हमको कुछ definitions मालूम होना चाहिए क्योंकि 1.2 में आपको पहचानने के लिए दिया हुआ है कि null set क्या होता है word set क्या होता है तो सबसे पहले हम definitions सीखेंगे और उसके बाद exercise 1.2 को solve करना भी सीखेंगे तो जैसा कि हमने आपको पताया कि exercise 1.2 को solve करने किस से पहले हम लोग वो types of set के बारे में समझना होगा कि उसके कुछ definitions जानने होगे ताकि आप exercise 1.2 को असानी से solve कर सेकें क्योंकि उसमें दिया हुआ है कि आपको चुनना है कि कौन सा रिक्त समूझ है null set है कौन सा finite है infinite है तो आएए देखते हैं definition क्या है तो हमारे जो topic है वो है क्या types of set जिसमें हमने पहला लिया हुआ है null set null का मतलब क्या है कुछ नहीं null मतलब कुछ नहीं कुछ नहीं को कह सकते है word set कह सकते है या empty set कुछ नहींδ ही तो खाली ही होगा या 0 set मतलब उसमें क्या है कुछ नहीं है तो ये चारो एक ही set के नाव है या तो आप null set कहें words set कहें empty set कहें अर Hindu में इसका नाम क्या हो जाता है rictap इसके definition का ज़ती बात कीजिएगा तो कह रहा है गया कि a set having no element is called null set तो मतलब क्या हिंदी में आप समझे मतलब कि वैसा समुच जिसके पास कोई भी अवयो ना हो जिसके पास कोई भी अवयो ना हो तो यदि आप उसके example का बात करें example का बात करें तो क्या आप लिख सकते हैं आप लिख सकते हैं इसमें कि वैसे पूरुषों की संख्या पूरुषों की संख्या जो अमर है जो क्या है अमर है इम्मोर्टल है तो क्या वैसे पूरुष को आप जानते हैं या किसी ने जाना है अभी तक जो क्या है? आमर है तो ऐसा नहीं है जो आदमी जनम लिया है वो मरेगा तो मतलब अगर हम कहा है कि वैसे समुच या वह समुझ जिसमें क्या है? पूरुसों की संख्या है, जो अमर है. तो वैसा कोई आदमी नहीं है, मतलब क्या है? कि इसके समुझ के अंदर कोई भी आवयो नहीं आएगा, किसी भी आदमी का नाम नहीं आएगा. तो ये एक एक जामपल हो गया. दूसरे एक जामपल आप इस तरीके से ले सकते हैं, कि क्लास एलेमेंथ में वैसे छात्रों की संख्या, जो क्लास टेंथ में भी है. तो ऐसा हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है. क्लास टेंथ जो पास कर लेगा, वही आएगा element में तो इस तरीके से आप example भी दे सकते हैं generally इसको denote करते हैं कुछ इस तरीके से 5 से या फिर curly bracket आप लिखेंगे लेकिन इसके अंदर कोई भी element नहीं लिखेंगे तो null set को या 5 से आप denote कर सकते हैं या फिर इस तरीके से आप denote कर सकते हैं अगले ब्रकेट लिखेंगे उसके अंदर कोई भी अवियो नहीं लिखना है एक्जामपल में हो गया क्या पुरुसों की संख्या जो क्या है अमर है तो इसा कोई है ही नहीं मतलब क्या हो गया element नहीं आया अगला जो हमारा set है वो क्या है finite और infinite set इसको हिंदी में कहते हैं परिमित एवं आपरिमित समुझ तो जहां तक finite set का definition का बात है तो हम कह सकते हैं कि a set which has finite number of element finite का मतलब क्या होता है जिसको आप गिन सके वह होता है finite तो वैसे मतलब परिमित समुझ का definition हो जाएगा कि वैसे समुझ जिसके अवयाओं को हम गिन सकते हैं वो क्या कहलाएंगे finite set कहलाएंगे और वैसे समुझ जिसके अवयाओं को हम नहीं गिन सकते हैं अगर हम सीधी असान भासा की बात करें तो वैसे समुझ जिसके अवयाओं को हम नहीं गिन सकते हैं वो क्या हो जाएगा, infinite set हो जाएगा definition का बात करें तो a set which has finite number of elements is called finite set, a set which has infinite number of elements is called infinite set example का बात किजिए, finite में आज़े finite set में आज़े कि set of vowels तो अगर हम vowels का बात करें तो आप जानते हैं क्या होता है a, e, i, o, u तो पांच ही भवेल होते हैं, मतलब आप क्या कर रहे हैं आप उसको गिन पा रहे हैं उसको आप गिन पा रहे हैं a, e, i, o, u तो इसके अवियो को आप गिन पा रहे हैं इसलिए ये set कौन सा है finite set है, इसका आप नाम करन भी कर सकते हैं, यह नाम भी दे सकते हैं, तो इस तरीके से finite set हो गया, इसमें आईए, कह रहा है क्या कि a set which has infinite number, तो infinite number वाला कोई है कि यहाँ पर लेजे, जैसे कहा है, देजे कि set of integers, set of integers, set of integers, set of integers का मतलब क्या पुर्नांक हो किसे है, तो पुर्नांक से बढ़ते चले जाएं, तो हमारे पास infinite integer है, पुर्नांक है, तो आप यहाँ भी कह सकते हैं, कि set of integers, set of integers, अब आगे के definition को देखते हैं, तो हमारा आगे का set है क्या equal sets, singleton set और pair sets, तो equal set को ऐसे हिंदी में कहते हैं, समान समुच, और इसके अगर definition का बात करें, तो इसमें दो set होंगे, जैसे हमने यहाँ पे लिया है कि two sets A and B are set to be equal sets, if each and every element of set A must be present in set B, मतलब, कि set A के सारे अव्योव, अगर set B में present हुए, तो set A को और B को equal set कहेंगे, जैसे, example के तोर पे आप देखिए, जैसे, set A हमारे पास है, और इसमें हमारा है all vowels A, E, I, O, U, और एक set B है, इसमें भी vowels ही हैं, लेकिन order change करके हैं, जैसे, E, I, O, A, U, तो इसमें आप दोनों में देखेंगे कि एक ही element है, जैसे, A यहाँ है, तो A है, E, E है, I, I, मतलब, सारा element A का किसमें है, B में है, और B का भी सारा element A में होना चाहिए, और यहाँ पर vice versa भी कर सकते हैं, vice versa, मतलब, all elements of set B must be present in set A, versa, इसको generally, दो set अगर equal set हुए, तो हम दोनों को denote करेंगे कैसे, denoted by, जैसे equal का symbol देते हैं, वैसे ही, denoted by A equal to B, तो अब आपको यह समाज में आगे होगा कि equal set क्या होता है, मतलब A के सारे सदस, जो जो सदस है, number नहीं है, सारे सदस B में होने चाहिए, और B के सारे सदस A में होने चाहिए, तब दोनों set क्या कहलेंगे, equal set कहलेंगे, एक्जामपल हमने आपको बताया, इसी तरीके से आप और भी एक्जामपल ले सकते हैं, जैसे आप मान लिजिए कि P में है P और Q, और Q set में है Q और P, तो आप देख पा रहे हैं, दोनों में same element है, पतलब यहाँ P है, तो इसमें भी P है, Q है, तो इसमें भी Q है, तो आप कह सकते हैं कि P set equal है किसके, Q के, तो इस तरीके से आप equal set को पहचान सकते हैं, जो हमारा अगला set है, वो है singleton set, इसको एकल समुच भी आप कह सकते हैं, तो इसका definition है कि वैसे समुच, जिसके पास सिर्फ एक ही element है, उसको हम क्या कहेंगे, singleton set कहेंगे, A set which has only one element is called singleton set, इसमें example में आप देख सकते हैं, जिसे example में हम माल लेते हैं कि हमारे पास एक set A है, और इसमें set of present prime minister of India, मतलब set of present prime minister, तो present prime minister तो सिर्फ एक ही है, श्री नरेंद्र मोदी जी, तो एक ही है मतलब क्या, set A में एक ही element आया, और इसलिए ये कैसा set हो जाएगा, singleton set हो जाएगा, एकल समुच हो जाएगा, इसको आप हिंदी में समझ सकते हैं कैसे, एकल समुच, फिर आगे जो हमारा क्या है, pair set है, pair मतलब, जोड़ा, तो जोड़ा के हिसाब से आपको समझ में आना चाहिए गया, कि a set which has only two elements, मतलब जिस set के पास दो अव्यों रहेगा, दो element रहेगा, दो member रहेगा, वो set क्या कहलाएगा, pair set कहलाएगा, example के तोर पर आप देख लिजे, जिससे हमारे पास एक piece set है, जिसके element है क्या, तीन और चार, तो ये कैसा set कहलाएगा, pair set कहलाएगा, क्यों एक ले लिजे, a और e रहा, तो इसमें भी देखिए, दो element है, तो इसको भी क्या कहेंगे, pair set कहेंगे, और भी आप example ले सकते हैं, a बराबर, राम, एंड, स्याम, तो ये भी क्या हो जाएगा, pair set हो जाएगा, इसमें भी क्या है, दो element है, तो इस तरीके से आप equal set, singleton set और pair set को पहचान सकते हैं, तो आई अब exercise को करते हैं, तो हमारा जो exercise है, वो हमने 1.1 को पहले ही कर दिया है, और अगर आपको वीडियो नहीं देखे हैं, तो आप जरूर देखिए, जिसमें आपको set के बारे में जानकारी मिलेगा, कि क्या होता है, कैसे होता है, हम लोग पढ़ के बताते हैं कि कौन-कौन सा question का है, क्या होगा, तो जो पहला question है, वो कहरा है कि निम्नलिखित में कौन से रिक्त समुच के उदाहरन है, मतलब कौन रिक्त समुच है, और उसमें पहला दिया है कि दो से भाज बिसम प्रकृत संख्याओं का समुच, तो वैसे बिसम प्राकृत संख्या को लिखना है समुचे में जो दो से क्या हो भाजे हो जिसमें दो से पूर्ण रुप से भागा दिया जा सकता है तो क्या कोई बिशम प्राकृत संख्या दो से बिभाजित होता है तो आप जानेंगे कि नहीं होता है जिसे बिशम प्राकृत संख्या को और जब नहीं आएगा, तो यह रिक्त समुच्य का उदारन हो जाएगा, मतलब यह नल सेट हो जाएगा. Second question इसी का देखिए, second question में कहा है कि सम अभाज संख्यां का समुच्य है, तो आपको मालूम है कि अभाज संख्या किसको कहते हैं और उसी में आपको ढूड़ना है सम अभाज संख्या तो सम अभाज संख्या कौन कौन सा होता है तो अभाज संख्या होता है दो तीन पाँच साथ ग्यारा तेरा सत्रा इस तरीके से आगे कियो तो इसमें sum अभाज संख्या कौन है, sum आपको कहाँ दिख रहा है, तो एक दिख रहा है, यही पे कुछ लोग कल्दी करते हैं कि, अभाज संख्या sum नहीं होता है, अभाज संख्या sum होता है, यह शुरवात में जो 2 है, तो यह nullset है क्या? नहीं, जब आप सम अबहाज संख्या को ढूंडेंगे, तो एक element वहाँ पे आपको मिलेगा, जो कि क्या है, दो है, तो ये null set नहीं हुआ, null set का definition क्या था, जिसके पास एक भी element नहीं हो, तो हमारा तो एक element है यहाँ पे, तो ये null set नहीं है, आप इसको singleton set कह सकते हैं, तीसरा question देखिए, कह安全 है कि, एक प्रकृत संख्या है, जो 5 से छोटा है, और 7 सद से बड़ा है, मतलब एक ऐसा प्रकृत संख्या को आपको set में रखना है, यशा वैसे प्रकृत संख्या को रखना है, जो 5 से तो छोटा है, इसका मतलब कहा रहा है कि x 5 से छोटा है और x 7 से बड़ा है, मतलब क्या कोई प्राकृत संख्या एक बार में 5 से छोटा भी हो सकता है और 7 से बड़ा भी हो सकता है, नहीं हो सकता है, पॉसिबल ही नहीं है, जो 5 से छोटा है वो 7 से बड़ा नहीं हो सकता इसलिए इसमें कोई भी element नहीं आएगा, मतलब वैसा कोई संख्या होता ही नहीं है, जो 5 से छोटा भी हो जाए और 7 से बड़ा भी हो जाए, इसलिए ये null set हो जाएगा, इसमें कोई भी element नहीं आएगा फोर्थ का एक्जामपल लीजिया, फोर्थ में कह रहा है क्या, कि किसी भी दो समानांतर रेखाओं का उभायनिष्ट बिंदू, कोई भी दो समानांतर रेखा का उभायनिष्ट का, मतलब क्या, जहां पे वो कट करें, दोनों एक दूसरे, तो क्या कोई समानांतर रेखा, एक नहीं कट करेगा तो आपके पास कोई बिंदू आया नहीं मतलब कोई element आया नहीं जब element नहीं आया तो क्या कहेंगे null set कहेंगे तो यह null set हो जाएगा रिक्ट समुच्य हो जाएगा और आगे देखिए अब है question number two इसमें कह रहा है कि निमले लेखित समुच्यों में से कौन परिमित है और कौन आपरिमित है तो हमने आपको परिमित और आपरिमित के लिए बताया हुआ है कि वैसे समुच जिसके आवयों को हम गिन सकते हैं वो परिमित समुच कहलाते हैं यह मैंने आपको बताया है परिमित समझ, सेगेंड कुश्चिन देखिए, सेगेंड में कह रहा है कि, एक, दो, तीन, और डॉट डॉट इस तरीके से है, एक, दो, तीन, और यह, इसका मतलब क्या है, इसी तरीके से आगे बढ़ता चला जाएगा, मतलब एक, दो, तीन, चार, पांच, और परिमित समझ, अभी इसका थर्ट नमबर देखिए, थर्ट में कहा रहा है, कि एक, दो, तीन, उसके बाद डॉट डॉट है, और एक, दो, तीन, डॉट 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 इसी तरीके से निन्न्यानवे सौ, मतलब कि इसी तरीके से बढ़ेगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और बढ़ते बढ़ते कहां तक जाएगा, निन्नानवे सौ, सौ तक रुख जाएगा, तो इस सब को आप लिखके गिन सकते हैं कि नहीं, गिन सकते हैं ना, एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आट, नौ, दास, ऐसी करते करते हैं, सो तक लिखेंगे, और इसो गिन लेंगे, तो आप गिन सकते हैं, गिन सकते हैं, तो यह कौन सा सेट हो जाएगा, फाइनाइट सेट, फाइनाइट सेट, नेक्स्ट, कराया कि सो से बड़े धन पुर्नांकों का समुझ, तो सो से बड़ा धन पुर्नांक है तो, 101, 102, 103, 104 इस तरीके से अनन्त 100 से बड़ा मतलब कहीं भी जाईए मतलब 101, 102, 103 इसी तरीके से कहां तक जाईए अनन्त तक चले जाईए तो अब इतना हमने लिख दिया 100 से बड़ा सब्धन पुर्णाग और क्या आप इसको गिन सकते हैं नहीं गिन सकते हैं तो कौन सा हो जाएगा इन्फानाइट सेट अब लास्ट इसका देखिए क्या रहा है कि 99 से छोटे अभाज पुर्णाग को का समझ 99 से छोटा अभाज पुर्णाग ढूंड ये ढूंड सकते हैं ना हैं 100 से पहले जो आभाज संख्या है वहां तक तो आप वहां तक जाएंगे और एक बार लिखने के बाद उसको क्या कर लेंगे मतलब सभी आभाज संख्याओंको आप काउंड कर सकते हैं लेकिन कहां तक 100 तक इसलिए ये वहाला कौन सा हो जाएगा finite z हो जाएगा अब आईए question number 3 में कह रहा है यहाँ पे आप देखी कह रहा है कि निमनलिखित समोच्चों में से परत एक के लिए बताईए कि कौन परिमित है और कौन आपरिमित है और इसके पहला question में लिखा हुआ है कि x अच के समानतर रेखाओं का समोच तो मतलब वैसे रेखाओं को आपको लिखना है जो x अच के क्या है समानतर है और यदि हम उन समानतर रेखाओं को गिन सकेंगे तो हम लिखेंगे कि यह परिमित समोच है और यदि हम नहीं गिन सकेंगे तो लिखेंगे क्या कि परिमित समोच नहीं है तो आप जानते हैं कि ये होता है x-axis और ये क्या होता है y-axis तो x-axis के समानांतर सब रेखाओं को लिखने के लिए कह रहा है तो x-axis के समानांतर क्या एक के गो रेखा होगा? अनन्त को हो जाएगा ना इस सरीके से आप खींशती रही है जिन्दगी खतम हो जाएगा लेकिन रेखा खतम नहीं होगा मतलब इन रेखाओं के समुच्य को हम गिन नहीं सकते हैं और नहीं गिन सकते हैं तो क्या कहलाएगा यह इन्फानाइट सेट कहलाएगा infinite set कहलाएगा का मतला अपरिमित समुच्छ होगा second number देखी second में कहा रहा है कि अंग्रेजी वर नमाला के अच्छरों का समुच्छ तो अंग्रेजी वर नमाला के अच्छरों को आप जरा लिखने का कुशिस कीजिए तो A, E A, B, C, D Y, Z तक इन सबको आप लिख सकते हैं और जानते भी हैं कि 26 होता है मतलब काउंट कर सकते हैं कर सकते हैं तो ये कौन सा set कहलाएगा finite set कहलाएगा तीसरा देखी third number कहरा है कि उन संख्याओं का समुच्छ जो 5 के गुनज है मतलब उन संख्याओं को पहले तो आप लिखने का कुशिस कीजिए जो 5 के गुनज हैं और उसके बाद क्या उसको काउंट करने का कुशिस करेंगे तो 5 के गुनज 5 भी होगा 5 एक कम 5 दुना 10 15 20 और ऐसे ही करते-करते 200 इससे आगे भी 300 200 2 करोड 4 करोड यह सब तो 5 से डिविजिबल मतलब 5 के मल्टिपल में ही आ रहा है गुनज में ही आ रहा है तो क्या आप इन सब को गिन सकते हैं क्या इन सब को आप काउंट कर सकते हैं तो नहीं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं ये कौन सा हो जाएगा, infinite set हो जाएगा, ये कौन सा हो जाएगा, infinite set हो जाएगा, चार नमबर पढ़िए किराए कि फिर्थिवी पर रहने वाले जानवरों का समुझ तो फिर्थिवी पर रहने वाले जानवरों को गिनना मुश्किल तो है लेकिन असंभव नहीं है आप उसको गिन सकते हैं तो गिन सकते हैं तो वो क्या हो जाएगा finite set हो जाएगा finite set next देखिए किरा है कि मूल बिंदू 0,0 से होकर जाने वाले बृतों का समुझ तो मूल बिंदू पहले तो आप खिश लिजे यह आपका मूल बिंदू है और यहाँ से गुजरने वाले बृत यहाँ से गुजरने वाले सरकल आप जड़ा ड्रॉ करके देखिए कि कितने होते हैं तो एक तो देखिए यह हो गए यहाँ से और भी खिच सकते हैं देखिए तो खतम होगा क्या नहीं होगा, खिचते रहिए यह मूल बिंदू से गुजरने वाले बृतों के अनांत संख्या होंगे खिचते रहिए, सब बिंदू से गुजरने वाले बिंदू को आप काउंट नहीं कर सकते हैं इसलिए यह कौन सा हो जाएगा इंफानाइट सेट हो जाएगा तो यह थर्ट नमबर हो गया अब फूर्थ नमबर में क्या कह रहा है कि मिलान कर, मतलब बताना है कि दो सेट दिया हुआ है हर एक कुश्चन में और कह रहा है कि A और B बराबर है कि नहीं तो आप देखिए चार के पहला कुश्चन में सेट A में लिखा हुआ है A, B, C, D और B में लिखा हुआ है B, C, B, A तो यह दोनों इक्वल तो हैं ही ना देखे A इसमें भी है, B इसमें भी है C इसमें भी है, D इसमें भी है और इसमें का भी सारा व्यों इसमें है तो हम कह सकते हैं कि A का सारा व्यों B में है और B का भी सारा व्यों A में है तो आप कह सकते हैं कि A और B क्या है? इक्वल है A और B इक्वल सेट है समान समुच है Similarly question number 2 में देखिए कि A में 4 है 8 है 12 है 16 है B में देखिए 4, 8, 16 और 18 दिया हुआ है मतलब समुच A में जो 16 है वो B में नहीं है और कोई भी एक element A का यदि B में ना हो या B का भी कोई एक element A में ना हो तो वो दोनो equal set नहीं होंगे तो आप कह सकते हैं कि ये दोनो equal set नहीं है और जब नहीं है तो equal लिख के नहीं लिख देना है मतलब काट देना है A is not equal to B तीसरा में देखिए कह रहा है कि A में element कौन-कौन सा है 2, 4, 6, 8, 10 और B में इसको set builder form में लिखा हुआ है कि X सम धन पुर्णांक है जो 10 के बराबर या उससे क्या है? छोटा है तो जो X है वो सम धन पुर्णांक है और 10 के बराबर या उससे छोटा है ये समुच B का कहानी है तो वैसे आप धन पुर्णांक को लिखिए जो 10 के बराबर या इससे छोटा है और वो sum भी है तो 10 हो जाएगा, 8 हो जाएगा, 6 हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 2 हो जाएगा और देखे तो ये सारे के सारे aviour, धन भी है, पुरनांक भी है और 10 के बरावर या उससे छोटा भी है, अब इससे आगे नहीं होगा इसके आगे तो 0 आ जाएगा, minus 2 आ जाएगा, तो वो सब नहीं होंगे, और समुच A में क्या कहे रहा था, समुच A में दिया हुआ है 2, 4, 6, 8 और 10, तो देखिए दोनों में सेम अवियो है क्या, यह सारा अवियो 2, 4, 6, 8, 10 इसमें भी है, इसमें भी है, और इसमें कभी सारा इसमें है, तो हम कह सकते हैं कि A और B दोनों क्या है, बराबर है, A और B दोनों यहां पे बराबर हो गया, फोर्थ नम्बा देखिए, कह रहा है कि समुच A, समुच A में कह रहा है कि एक ससंख्या 10 का एक गुनेज है, तो 10 का गुनेज कौन कौन सा हो जाएगा, 10 हो जाएगा 20 हो जाएगा 10, 33, 40 और इसी तरीके से बोड़ते जाएए 50, 68, 87, 80, 100, 1000, 2000, 4000, 10,000, 20,000 ऐसी करते हैं आप अनंतग जासते हैं और समुच B के बारे में क्या कह रहा है B में element दे दिया है 10, 15, 20, 25 10, 15, 20, 25, 30 और इसी तरीके से तो आप यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि समुच A का सारा अवयो B में है देखिए 10 है, 20 है, 30 है और इसी तरीके से और आगे लिखेंगे तो 35, 40 लिखेंगे तो 40 भी आजाएगा लेकिन समुच B का सारा अवयो समुच A में है क्या? नहीं है 15 B में तो है, लेकिन A में नहीं है, इसी लिए ये दोनों equal set नहीं होंगे तो ये दोनों equal set नहीं होंगे, क्यों? कारण भी आप लिख सकते हैं Because 15 does not belong to A, मतलब 15 does not belong to A, एक ही कारण काफी है, आपको ज़रूद नहीं कि 25 के बारे में भी लिख है, 35 के बारे में भी 45 के बारे में कोई एक कारण आप दे दीजिए कि इसके कारण ये दोनों बराबर नहीं है अब देखिए, question number 5 और 5 में कह रहा है, कि यहाँ भी पूछ रहा है कि कौन सा समूच युग में बराबर है और इसका कारण भी बताना है तो कारण तो हम लोग देखी रहे हैं, शुरू से 5 के पहला में लिखा हुआ है, कि A में है 2 और 3 और B सेट में लिखा हुआ है, कि एक समिकरन है, x square plus 5x plus 6 equal to 0 मतलब, इसके मूल के बारे में कह रहा है, कि x समिकरन x square plus 5x plus 6 बराबर 0 का एक हल है हल है मने मूल है मने x कमान है तो इसको यदि आप हल करेंगे, तो क्या करते हैं यहाँ पर 1 है, यह दोनों को गुना करते हैं, और गुना करने के बाद देखते हैं, कि इप 5 को हम कैसे लिखें, कि क्या आजाए प्लस 6 आजाए, और जोडे घटा आएं तो प्लस 5 आजाए, तो 3 और 2 लिख सकते हैं प्लस 3 और प्लस 2 देखिए दोनों को गुना करेंगे तो प्लस 6 आजाएगा और दोनों को जोडेंगे तो प्लस 5 आजाएगा, अब सोचना क्या रहत है यहां पर कि यहां LHS में है तो प्लस है, प्लस है RHS में होगा तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा और माइनस 2 हो जाएगा, और यही अंसर हो गया एकस का यही दो मान हुआ, यही दोनों मूल हुआ इस समीकरन का, और यदि आप डिटेल में Quadratic Equation सीखना चाहते हैं, मतलब इस तरीके का सेकंडो में हल करना, तो हमने आपको उसका एक वीडियो बनाया हुआ, तो आप उसको जाके देख सकते हैं प्लेस्टोर में, प्लेस्टोर नहीं, प्लेस्ट में, तो यहां से इस एक्स का माना रहा है माइनस तीन और माइनस दो, तो यही आपका समूच्छी हो गया, मतलब element हो गया, और यहां पर क्या लिखावा है, प्लेस्ट में है, तो क्या यह दुनों बराबर है क्या, नहीं है, नहीं है, तो आप लिख सकते हैं, कि A और B A और B बराबर नहीं है, A is not equal to Next है, दूसरा number question, second, कराए कि A, समूच्छ, A में कराए कि एक सब्द follow का एक अच्छर है, तो आपको पहले ही जब हम लोग सेट पढ़ रहे थे, शुरुगाद में, तो आपको पताया गया था, कि समूच्छ के roster form में, एक element को एक ही बार लिखना रहता है, तो यहां भी जब एक element को एक ही बार लिखेंगे, तो set A को यदि आप roster form में लिखते हैं, तो लिखेंगे कैसे, यहां पे F, यहां पे O, अब यहां पे L, दो L है तो दोनों को नहीं लिखना रहता है, ए और W, यह हो गया, समूच्छ B के बारे में आप देखिए, समूच्छ B में करा है कि उल्फ का एक अच्छर, तो उल्फ का मतलब क्या है, W, O, L, F, तो इसमें देखिए सारे O, को एक बार इसे यहां भी लिख दीजए, तो W, O, L, F, यहां तो एक एक हैं, देखिए तो A का सा और W, B में है क्या, और W, A में है क्या, तो F है, O है, L है, W है, और इसका भी B का भी सारा और W, A में है, तो हम कह सकते हैं कि A और B यहां पर क्या है, बराबर है, अब यहां पर जो कुश्चन नमबर 6 है और इस चेप्टर का आखरी कुश्चन, इसमें 8 समूच्छ दिए बराबर हो सकता है, C किसके बराबर हो सकता है, तो हम बारी बारी से हम चेक कर लेंगे कि A किसके बराबर है, B किसके बराबर है, और यहां पर हमने सारे समूच को यहां पर लिखा हुआ है, तो आप जड़ा A से सुरुगाद कीजिए, कि A किसी के बराबर है गया, मतलब A में element है 2, 4, 8, 12 तो 2, 4, 8, 12 कहीं है? दिख रहा है कि आपको? देखिए तो 2 कहीं और दिख रहा है 2, 4, 8, 12 नहीं, 2 तो है, 4 तो है, 8, 12 नहीं है 2 है यह नहीं 2, 4 है, 8, 12 नहीं है मतलब 1 किसी के बरावर नहीं है, अब आगे आईए B में, करें कि 1, 2, 3, 3, 4, तो 1, 2, 3, 4 ढूंड़ी है देखिए तो इसमें आ रहा है नहीं मतलब B और D क्या है? इक्वल है, B का सारा element D में है और D का सारा element B में है, तो हम लिख सकते हैं कि B और D क्या है? इक्वल सेट है और आगे ढूंड़ेंगे, ऐसा नहीं कि यहीं पर रुख जाना है, और आगे और कहीं आगे था क्या? नहीं है अब C के बारे में देखिए, 4, 8, 12, 14 तो हैं नहीं कहीं पर, 1, 2, 3, 4 तो B के बराबर था, तो हमने लिखे दिया है अब B बराबर D लिखे हैं चाहे D बराबर B लिखे हैं, मतलब एक ही होना है, अब आजे माइनस 1 और 1, माइनस 1 और 1 देखिए कहीं पर दिख रहा है आपको, तो दिख रहा है G में इसमें था माइनस 1 और 1, यहां भी है 1 और माइनस 1, तो इसका सारा आवयो इसमें है, इसका सारा आवयो इसमें है, तो हम लिख सकते हैं जो equal है, मतलब B, D के equal है और E, G के equal है तो इस तरीके से हमारा ये chapter यहीं पे खतम होता है और यदि आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, share करें और आगे भी हम लोग रेगुलरली वीडियो अपलोड करते रहेंगे आगे के chapter के साथ, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक share, like, subscribe करें